हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ सब लोग अच्छे होंगे। आज के video में हम जानेंगे कि गर्भावस्था के दौरान हल्दी मिक्स दूध पीना महिला की सेहत के लिए अच्छा होता है या नहीं होता है। प्रेगनेंसी एक ऐसा सफ़र है जो महीन नौ महीने तक आपको पूरा करना होता है और ये सफ़र कई महिलाओं के लिए बहुत अच्छा होता है और कई महिलाओं के लिए काफ़ी आप प्रॉब्लम दे दे के एक एक दिन निकलते हैं, क्योंकि हर एक महिला की प्रेगनेंसी अलग-अलग होती है। तो हल्दी मिक्स दूध के वैसे तो आप लोगों ने सुने हैं, सभी जानते हैं कि इसके कई सारे फ़ायदे होते हैं पीने के बाद में, पर क्या गर्भवती महिलाओं को इसको लेना चाहिए और कितनी मात्रा में इसको लेना चाहिए? अगर आप एक प्रेग्नेंट महिला है और ये video देख रही है कि क्या मुझे हल्दी मिक्स दूध पीना सही है मेरे लिए, मैं पी रही हूँ तो क्या मुझे कोई प्रॉब्लम तो नहीं होना है। देखिए, हल्दी मिक्स दूध पीना, क्योंकि मैं तो बहुत सारे लेडीज़ों से वाकिफ़ हूँ तो मुझे पता है कि महिलाएँ वैसे ही दूध पीना पसंद नहीं करती है और फिर स्पेशली हल्दी मिक्स दूध पीना तो पेशेंट को बिल्कुल भी पसंद नहीं होता है। पर कुछ फीमेल्स होती है जिनको अच्छा लगता है, स्किन ग्लो करती है, हम अच्छे हेल्दी रहते हैं, फेस पे पिंपल्स एक्ने की प्रॉब्लम नहीं होती है, पैरों में सूजन नहीं आती है और इससे हमारी इम्यूनिटी मजबूत होती है। तो बहुत सारी लड़कियां और महिलाएं हल्दी मिक्स दूध पीती भी है, क्योंकि आजकल कोरोना का दौर चल रहा है तो इसलिए हर व्यक्ति सतर्क रहता है कि हमको इन्फेक्शन नहीं फैले। पर अगर आप प्रेग्नेंट हो गई है और प्रेगनेंसी के दौरान आप हल्दी मिक्स दूध पी रही है तो आपको नहीं लेना चाहिए। क्यों? कि अगर आप हल्दी मिक्स दूध पीते हैं तो एक तो हल्दी मिक्स दूध पीने के बाद में आपकी यूट्रस का ब्लड फ्लो बढ़ जाता है, यानी कि जहां हमारी बच्चेदानी होती है लोअर एब्डोमिनल में, पेल्विक एरिया में, वहां ब्लड का फ्लो बढ़ जाता है। दूसरी बात कि आपको बच्चेदानी में दर्द उठ सकता है, लेबर पेन स्टार्ट हो सकता है, चाहे आपकी प्रेगनेंसी कम टाइम की हो उसके बाद भी आपको कॉन्ट्रेक्शन आने लग जाता है। इसके बाद में आपको ब्लीडिंग स्टार्ट हो सकती है। तो जो भी प्रेग्नेंट फीमेल है उनको हल्दी मिक्स दूध पीने से बचना चाहिए। इसके बाद में क्योंकि मेरे कहीं ऐसे पेशेंट है कि मैम हमारे पीरियड खुल के नहीं आ रहे हैं, हमारे पीरियड डिले हो गए हैं, तो मैं जनरली पेशेंट को बोलती हूँ कि हल्दी मिक्स दूध पियो, चार पाँच दिन तक पीरियड आ जाएंगे, क्योंकि वो हार्मोन इनबैलेंस के कारण, ब्लड की कमी के कारण, ऐसे बहुत सारे रीजन होते हैं जिससे कि पीरियड्स डिले हो जाते हैं। और महिलाएं चार पाँच दिन दूध पीती है और उनके पीरियड्स भी आ जाते हैं। तो मेरा तो स्पेशली मानना है चाहे साइंस कुछ भी कहे इस चीज़ को लेकर के कि प्रेगनेंसी के दौरान हल्दी मिक्स दूध आपको बिल्कुल भी नहीं पीना चाहिए। प्लेन मिल्क आप बिल्कुल पीजिए, एक ग्लास दो ग्लास पर डे आप ले सकते हैं, पर उसमें हल्दी टर्मरिक पाउडर को मिक्स करके आपको नहीं लेना है। इसके बाद में ये हमारे बेबी में कुछ डिफेक्ट भी ला सकती है, जिसको कि हम बर्थ डिफेक्ट बोलते हैं। हल्दी में करक्यूमिन पाया जाता है जो हमारी बेबी की ग्रोथ को डिस्टर्ब कर सकता है। अगर आप ज़्यादा मात्रा में हल्दी पाउडर का यूज़ करेंगे तो आपकी बॉडी में करक्यूमिन का लेवल बढ़ जाएगा, जिससे कि हमारे बेबी में बर्थ डिफेक्ट होने का खतरा बढ़ सकता है। तो इसलिए आपको हल्दी मिक्स दूध बिल्कुल भी नहीं पीना चाहिए। हाँ, अगर आप ले रहे तो एक कप आप ले सकते हैं, पर ना कि एक ग्लास। अगर आप एक कप हल्दी मिक्स दूध बना रहे हैं तो आपको ओनली उसमें हल्दी की, टर्मरिक की ओनली वन पिंच मिक्स करना है, ना कि एक चम्मच दो चम्मच, इतना नहीं करना है, क्योंकि हल्दी तो ऑलरेडी हम सब्जी में यूज़ करते ही है और कोई भी व्यक्ति बिना सब्जी के रोटी नहीं खाता है। तो जितनी हमारी बॉडी को ज़रूरत है उतनी हमें सब्जी से मिल जाती है। इसके बाद में हल्दी मिक्स दूध पीने से मिसकैरेज का खतरा भी बढ़ जाता है, क्योंकि अगर बच्चादानी में दर्द उठेगा, आपको ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाएगी, तो नॉर्मल सी बात है कि जो भी मटेरियल अंदर है, हमारा बेबी बनने वाला था, वो मटेरियल पूरा बाहर आ जाएगा। इसके बाद में जिन महिलाओं को ब्लीडिंग डिसऑर्डर है, यानी कि थोड़ा सा चलने फिरने में, हैवी वर्क करने में ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है, पेट में दर्द होता है और फिर से पीरियड आ जाते हैं, तो ऐसी महिलाओं को भी हल्दी मिक्स दूध ज़्यादा नहीं लेना चाहिए, यानी कि बिल्कुल भी नहीं लेना चाहिए, खास करके प्रेगनेंसी के दौरान। क्योंकि अगर महिलाएं हल्दी मिक्स दूध लेगी तो मिसकैरेज का खतरा बढ़ेगा, उसके बाद में ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाएगी, तो हमारा जो बेबी है उस पर भी इस चीज़ का फ़र्क पड़ सकता है कि हो सकता है हमारा जो बेबी बनने वाला था वही मटेरियल हमारा जो गेस्टेशनल शेक है वही फ्लैश आउट हो गया। पीरियड्स आने के बाद में तो ब्लीडिंग रोकना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, तो बेबी में कई सारे डिफेक्ट आने की संभावना होती है। इसके बाद में हल्दी मिक्स दूध पीने से कई महिलाओं को उल्टी जैसा, मतली जैसा मन होने लगता है, किसी को बेचैनी होने लगती है। तो आशा करती हूँ इस वीडियो के माध्यम से मैं क्लियर कर पाई हूँ आपको कि हल्दी मिक्स दूध प्रेगनेंसी के दौरान बिल्कुल भी आपको नहीं लेना चाहिए। धन्यवाद।